हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Angreji Academy में। दोस्तों आपको one to one question explain करेंगे, लेवल फर्स्ट का जो पेपर है उसको आपको समझाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, इसमें कंवर सेन द्वारा राजस्थान नहर की शुरुआत की गई, वर्ष कौन से में? 1948 में। निम्नलिखित में से किस सभ्यता को धूलकोट कहते हैं? तो इसमें आपकी आती है आहड़ सभ्यता को धूलकोट कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, राजस्थान वन नीति कब लागू की गई? तो दोस्तो वन नीति है वो आपकी 2010 में की गई। उसके बाद में आता है काली मृदा जानी जाती है, तो काली मृदा है वो किस नाम से जानी जाती है दोस्तों? यहाँ पे आपका आता है रेगुर मिट्टी से, तो इसमें क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों बनास नदी का उद्गम स्थल है, तो बनास नदी का उद्गम स्थल कौन सा है दोस्तों? खमनोर की पहाड़ियां, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है चंबल बेसिन की खंड भूमि को कहा जाता है, तो चंबल बेसिन की खंड भूमि को दोस्तों देखिए अवनलिकाएं कहा जाता है। आगे आता है आमेसु कौन सी बोली राजस्थान में नहीं बोली जे, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका जो ये राजस्थानी भाषा से लिया गया है, इसमें अवधी भाषा है वो नहीं बोली जा। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट आता है दोस्तों यहाँ पे कि गणेश्वर है वो कौन सी संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थल है? तो दोस्तों देखिए इसके अंदर आपका आंसर आएगा वो ताम्रयुगीन संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थल है। नेक्स्ट आपका आता है चित्रकारों में से जो कमला और इलायची जो चित्रकार हैं, ठीक है, कमला और इलायची है वो कौन सी चित्रकला शैली से हैं? तो दोस्तों नाथ द्वारा चित्र शैली से हैं। नेक्स्ट है स्त्रियां बोरला आभूषण शरीर के किस भाग पर पहनती हैं? तो बोरला है वो सिर पर पहना जाता है दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है कि रखड़ी और टोंटी, तो रखड़ी और टोंटी कहाँ पहना जाता है दोस्तों? तो इसमें आता है महिलाओं के गहने हैं, ये ध्यान रखना, इसमें महिलाओं के गहनों के बारे में पूछा है। हाड़ौती बोली मुख्य रूप से कठिने बोली जावे, ठीक है, तो ये जो हाड़ौती बोली है वो कोटा और बूंदी की है हाड़ौती, क्योंकि हाड़ौती क्षेत्र कहलाता है ना कोटा बूंदी झालावाड़ वाला। नेक्स्ट है दोस्तों बरखान है, तो देखिए बरखान क्या है? तो बरखान है दोस्तों आपको रेत के टीले हैं उनको बरखान कहते हैं। नेक्स्ट आता है जहांगीर ने मुगल बादशाह बनने के बाद में किस राजपूत शासक के मनसब को कम कर दिया था? तो देखिए जहांगीर ने जो मुगल बादशाह है वो राजपूत शासक कौन था? मान सिंह। तो इसके अंदर आपका आंसर क्या आ गया? मान सिंह आ गया। नेक्स्ट है अरावली श्रृंखला का उच्चतम शिखर, तो अरावली श्रृंखला का उच्चतम शिखर कौन सा है दोस्तों? गुरु शिखर है, 1727 जिसकी चोटी आपकी ऊंचाई आपको याद होनी चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी राजस्थान में पाई जाने वाली एक घास नहीं है? तो यहाँ पे सालर है, वो सालर का गूंद होता है दोस्तों, ये घास का प्रकार नहीं है, ये याद रखना। नेक्स्ट आपका क्या आता है, 1938 में करौली राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो 1938 में त्रिलोक चंद माथुर।
ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको समझाया था करौली त्रि, तो त्रि और रो जो से है, तो ऐसे आपको कुछ हिंट्स दिए थे याद करने के लिए, तो इसमें आपका आंसर ये आ जाएगा। नेक्स्ट क्या था दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 18 का है, कौन सी राजस्थान की लोक नाट्य शैली नहीं है? तो लोक नाट्य शैली है वो ढाडी, ये नहीं है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है, मानहेरा टिब्बा खालिस्तान का प्रमुख खनन क्षेत्र है। तो मानहेरा टिब्बा है वो आपका प्राकृतिक गैस, कौन सा है दोस्तों? प्राकृतिक गैस, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन फड़ वाचन से संबंधित है? तो भोपे हैं वो क्या करते हैं, फड़ बांचते हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट देखना। नेक्स्ट क्या कह रहा है दोस्तों आपका, भारतीय वन्य जीव अधिनियम लागू हुआ। भारतीय वन्य जीव अधिनियम कब लागू हुआ था? 1972 में लागू हुआ था। ये कक्षा 6 7 8 में ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है, चित्तौड़ के किले में त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माता कौन थे? तो देखिए यहाँ पे आपके जो भोज परमार हैं, भोज परमार हैं वो त्रिभुवन नारायण मंदिर के निर्माता थे। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें, राजस्थान में राम कथा रे आधार पर रामायण श्रनेवसु आख्यान काव्य कौन लिखियो भाई? तो इसमें आपका आंसर जो आता है वो मेहोजी गोदारा ने लिखा था। नेक्स्ट आता है दोस्तों 24 का, राजस्थान का तेरापंथी संप्रदाय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो देखिए जैन धर्म से है। ये आप मेरा उसमें टेंथ क्लास का वीडियो उसमें देखोगे ना तो ये मैंने आपको अच्छे से करा रखा है, हूबहू क्वेश्चन पूछा गया है। मारवाड़ की पन्नाधाय किसे कहते हैं दोस्तों? तो मारवाड़ की पन्नाधाय गोराधाय। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आपका आता है, नेक्स्ट है दोस्तों, कृष्णा कुमारी किस राज्य की राजकुमारी थी जिसके विवाह के विवाद में ने राजपूताना में राजनीतिक उथल पुथल उत्पन्न कर दिया था? तो दोस्तों उदयपुर की राजकुमारी थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, ट्रेंच कमीशन किस आंदोलन से संबंधित है? ट्रेंच कमीशन जो है दोस्तों वो बेगू किसान आंदोलन से है, ट्रेंच आयोग। ये याद रखना, ये सारे क्वेश्चन आपको करवा रखे हैं, आप जैसे देखोगे ना उसमें। राजस्थान के किस संभाग में सर्वाधिक मक्का उत्पादन होता है? तो राजस्थान के उदयपुर संभाग में सर्वाधिक मक्का उत्पादन होता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों जनगणना। जनगणना 2011 के अनुसार एक व्यक्ति जिसकी आयु 7 वर्ष या अधिक है तथा किसी भाषा को समझने के साथ पढ़ व लिख सकता है वह कहलाता है। तो दोस्तों यहाँ पे वह विज्ञ कहलाता है। नेक्स्ट आपका आता है मुकंदरा की पहाड़ियां कौन से जिलों में विस्तृत है? तो मुकंदरा की पहाड़ियां झालावाड़ और कोटा में विस्तृत हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है पूछा है। बालाजी रोपवे सामोद जयपुर में है, बिल्कुल राइट है। सावित्री मंदिर रोपवे सिरोही में नहीं है, ये अजमेर में है। सुंधा माता मंदिर रोपवे जालोर बिल्कुल सही है। मनसा पूर्णा करणी माता मंदिर रोपवे उदयपुर में सही है दोस्तों। तो ये इसका जो आंसर आता है आपका वो बी है ना, सही नहीं है, बी यानी कि ये कहाँ है, अजमेर में है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है राजस्थान में वालर कृषि का प्रकार है। तो देखिए दोस्तों वालर कृषि क्या है, स्थानांतरित कृषि है। नेक्स्ट इसके बाद में आता है कुंभलगढ़ तथा गोगुंदा के मध्य उच्च भूमि कहलाती है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका आंसर आता है बोराट कहलाती है। नेक्स्ट आता है मेजा बांध बनाया गया है, तो मेजा बांध है वो कोठारी नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट है कथेतर गद्री पोथी। देखिए दोस्तों ये राजस्थानी भाषा से लिया गया है। ओलुरी अखियाता रा रचनाकार कौन है दोस्तों, तो इसमें आपके ब्रज नारायण पुरोहित है। नेक्स्ट आता है कुंभलगढ़ का दुर्ग। देखिए दोस्तों कुंभलगढ़ का दुर्ग का प्रमुख शिल्पी कौन था, यहाँ पे क्या पूछा है, शिल्पी पूछा है। ये मैं आपको बहुत बार करा चुका हूं, ठीक है ना, मंडन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जसनाथी संप्रदाय री प्रधान पीठ कठिन है, तो आपको कतरियासर बीकानेर के अंदर। नेक्स्ट है दोस्तों बीकानेर के निकट समराथल को किस लोक देवता ने अपना कर्म स्थल बनाया था, तो इसके अंदर आपका आता है जम्बोजी। नेक्स्ट आता है रामस्वरूप किसान रोग कहानी संगेनी है, तो देखिए रामस्वरूप किसान रोग कहानी, इसके अंदर आपका आंसर क्या आएगा, धान कथावा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसमें क्या पूछा है, नहीं है की बात कर रहा है दोस्तों। ये तीखी धार, बारीक बात, आड़ा खोड़ी, ये इसकी है, ठीक है ना, और ये नहीं पूछा है, इसका मतलब ये धान कथावा ना ये नहीं है, ये याद रखना आपको। नेक्स्ट आता है भारत गौरव रेल का मुख्य उद्देश्य है, तो भारत गौरव रेल का मुख्य उद्देश्य है घरेलू पर्यटन को प्रोत्साहन देना। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आता है मरु राष्ट्रीय उद्यान, सबको पता है, सबका सही होगा। मरु राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है दोस्तों, जैसलमेर के अंदर है। नेक्स्ट आता है कला प्रेमी सावंत सिंह किस प्रांत के शासक थे, तो यहाँ पे किशनगढ़ प्रांत के शासक थे। नेक्स्ट आता है चंद्रभागा पशु मेला झालरापाटन, बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ गया, झालरापाटन। नेक्स्ट है दोस्तों आदिकालीन चारण शैली रा रचनाकार नहीं है, नहीं है पूछा है दोस्तों, तो देखिए इसके अंदर आपका क्या आता है, वज्रसेन सूरी है ना, वो नहीं है इसके अंदर। नेक्स्ट है राजस्थानी लोक साहित्य री दीठ सु हरजस काई है, तो हरजस काई है भाई, तो हरजस आपका लोकगीत होता है ना, हरजस किसी के मरने पे जो गाया जाता है ना उसको हरजस बोलते हैं, ये ध्यान रखना।
कजली तीज का त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो कजली कहाँ है भाई? कजली देखो आपको बताया मैंने दो है कजली, तो कजली तीज वैसे क्या है? बूंदी की फेमस है यहाँ पे। जयपुर में हरियाली तीज है और यहाँ पे कजली तीज बूंदी आ गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में वनों के प्रशासनिक वर्गीकरण की श्रेणी नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे अनारक्षित वन ये वाला नहीं है। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित में से किस लोक देवता को जाहिर पीर, तो जाहिर पीर आप सबको पता है कौन है? गोगा जी, जहर पीने वाले। ठीक है दोस्तों, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? गोगा जी आ जाएगा। नेक्स्ट है वेली कृष्ण रुक्मणी, ठीक है, रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार पृथ्वीराज राठौड़ हैं। बिसलदेव रासो किन भातरो काव्य है? तो इसमें आपका क्या आ गया? प्रेम काव्य है दोस्तों। नेक्स्ट आता है प्रख्यात धार्मिक स्थल अंबिका माता का मंदिर कहाँ है? तो अंबिका माता उदयपुर में है दोस्तों। नेक्स्ट आता है दोस्तों, आस्ट्रा हिंद 22 का आयोजन स्थल था। तो आस्ट्रा हिंद 22 का Mahajan field firing range Bikaner, ये आपके करंट जीके का क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट आता है टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 अवनी लेखरा द्वारा कितने पदक जीते गए दोस्तों? तो यहाँ आपके जो पदक है वो दो जीते गए हैं दोस्तों। यहाँ नेक्स्ट आता है राजीव गांधी फिनटेक डिजिटल संस्थान कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो इसके अंदर जोधपुर में किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है ऑपरेशन सर्द हवा, ये काफी दिनों से चल रहा है। ऑपरेशन सर्द हवा सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के द्वारा यहाँ पे किया गया था। नेक्स्ट आता है सही विकल्प चुनिए, अधिगम क्या है? तो दोस्तों अधिगम क्या है? अधिगम है सक्रिय प्रक्रिया, यानी कि कुछ सीखते रहना ही अधिगम है। नेक्स्ट आता है राजस्थान के अर्जुन लाल जाट ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस स्पर्धा में भाग लिया था? तो ये आता है नौकायन में। नेक्स्ट आता है सर्वदर्शी सामग्री का प्रयोग करते हुए किस सूत्र का पालन करना चाहिए दोस्तों? तो यहाँ पे आता है मूर्त से अमूर्त की ओर, ठीक है। नेक्स्ट आता है राजस्थान के खिलाड़ी धनंजय दर्जी जो हाल ही में खबरों में थे किस खेल से संबंधित हैं? तो दोस्तों इसके अंदर आता है वो फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट आपका आता है ऐसे बालक जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अथवा सामाजिक व शैक्षणिक पिछड़े वर्ग से संबंधित है उन्हें परिभाषित किया गया है। तो दोस्तों उन्हें अलाभित असुविधाग्रस्त समूह में रखा गया है। नेक्स्ट है द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसमें वुड्रो विल्सन है इसके। नेक्स्ट आपका राजस्थान में पुरातत्व स्थल एवं संग्रहालय विभाग का गठन कब किया गया, यानी कि पुरातत्व संग्रहालय विभाग का गठन कब किया गया? तो इसमें 1950 में किया गया। नेक्स्ट आता है समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत खंड स्तर का सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता है? तो खंड का मतलब क्या हो गया भाई? ब्लॉक स्तर पे तो सीबीओ होता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या आता है R S I R S I C राजस्थान लघु उद्योग निगम लिमिटेड को किस वर्ष पब्लिक लिमिटेड कंपनी का दर्जा दिया गया? तो दोस्तों इसमें आपका आता है 1975 के अंदर। नेक्स्ट है, जोधपुर में राष्ट्रीय पादप आनुवांशिक संसाधन ब्यूरो का प्रादेशिक केंद्र कब स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसमें आपका क्या आता है, 1965 आता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, राज्य के युवाओं को रोजगार प्रदान करने के प्रयास में राजस्थान सरकार द्वारा आयोजित मेगा जॉब मेला 4 और 5 जनवरी 2023 को कहाँ आयोजित किया गया दोस्तों? तो इसमें आपका आता है उदयपुर में किया गया, डी आंसर आ जाएगा इसका। नेक्स्ट है, राजस्थान में कितने जिले सीमा क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं? तो देखिए दोस्तों इसके अंदर आपका आंसर आ गया 4 जिले आते हैं। राज्य, राजस्थान राज्य का आधिकारिक नृत्य कौन सा भाई? आधिकारिक नृत्य, तो इसके अंदर आपका आंसर क्या आ गया, घूमर है। राजस्थान का घूमर नृत्य है ना, वो आधिकारिक लोक नृत्य है। जल जीवन मिशन सरकार का एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम है, ठीक है, जिसका उद्देश्य हर ग्रामीण घर में ब्लैंक तक नल का पानी उपलब्ध करवाना। तो देखिए इसके अंदर 2024 तक सबको, देखिए आपके भी चारों तरफ पाइपलाइन गड़ रही है, देखना, ठीक है, उसको देखना। नेक्स्ट आपका आता है, एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म राजस्थान के निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो देखो ये क्वेश्चन सेम टू सेम मेरा करवाया हुआ है, आप देख सकते हो जाके। यहाँ पे आता है आपका सूरतगढ़ गंगानगर। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर आरटीई अधिनियम 2009 द्वारा विनिर्दिष्ट, विनिर्दिष्ट छात्र शिक्षक अनुपात है। तो देखिए 30 छात्रों पर एक शिक्षक, ये वाला अनुपात है इसमें। नेक्स्ट है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की द्वारा इस अनुदान आयोग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव जालोर जिले का शुभंकर है? तो जालोर जिले का शुभंकर कौन सा है? भालू रींछ। नेक्स्ट है दोस्तों, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात होने वाली प्रथम महिला अधिकारी कौन बनी है जो राजस्थान से है? तो इसका आंसर क्या आ गया? कैप्टन शिवा चौहान। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका, राजस्थान आरटीई अधिनियम में कितने भाग व कितनी धाराएं हैं? तो देखिए ये वाला धाराएं वाला आपको करवा रखा है, 10 तो भाग हैं और 29 धाराएं हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, अजय सिंह शेखावत किससे संबंधित है भाई? अजय सिंह शेखावत भारोत्तोलक से, तो इसमें भारोत्तोलक आ जाएगा। विद्यालय प्रबंध समिति के कुल सदस्यों में से कम से कम सदस्य माता पिता व अभिभावक में से होने चाहिए। तो देखिए दोस्तों इसके अंदर आपका कहता है 3/4 सदस्य है ना, वो अभिभावक होनी चाहिए। राजस्थान में मिशन निर्यातक बनो, इसका आरंभ 29 जुलाई 2021 को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, राजीव गांधी डिजिटल योजना किस वर्ष शुरू हुई? तो राजीव गांधी डिजिटल योजना आपकी 2013-14 में हुई।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत का प्रथम डिजिटल आर्काइव राजस्थान में किस स्थान पर स्थित है? तो बीकानेर में स्थित है। अगला है, सरसों अनुसंधान निदेशालय स्थित है, तो सरसों अनुसंधान है वो भरतपुर सेवर में है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है, अगर एक उच्च प्राथमिक विद्यालय में कुल 130 विद्यार्थी नामांकित है, ठीक है, तब सरकार द्वारा उस विद्यालय में कितने अध्यापकों के स्वीकृत पद होंगे? देखिए इसके अंदर क्या होता है, चार पद होंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या आता है यहाँ पे, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 आयु वर्ग के बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा को सुनिश्चित करता है। तो दोस्तों इसके अंदर 6 से 14, ठीक है ना, ये निःशुल्क शिक्षा है। नेक्स्ट आपका क्या आता है, हाल ही में सुर्खियों में रहा बाबा मगरादीप उदयपुर की किस झील में स्थित है? तो यहाँ पे जयसमंद झील में स्थित है। नेक्स्ट आपका आता है, राजस्थान में प्रथम जेंडर बजट वर्ष किस वर्ष में प्रस्तुत किया गया? तो जेंडर बजट 2012-13 में प्रस्तुत किया गया। सांस्कृतिक संस्थान भारतीय लोक कला मंडल स्थित है, तो यहाँ पे लोक कला मंडल उदयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2022 में किसे global youth human right champion award दिया गया? तो दोस्तों इसके अंदर आपका आंसर आता है डॉक्टर कृति भारती को दिया गया। नेक्स्ट है, बीवी जरीना का मकबरा कहाँ स्थित है? धौलपुर में स्थित है। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस खेल के खिलाड़ियों को पद्मश्री से पुरस्कार से नवाजा गया है? तो ये निशानेबाजी में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शैक्षिक अनुप्रयोग में विषय वस्तु किस प्रकार की होनी चाहिए? सरल से कठिन होनी चाहिए। आगे आता है, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन गर्म करने पर पीटी तार का चमकना, ये क्या आपका भौतिक परिवर्तन है। उसके बाद में आता है, संसदीय सचिव को शपथ कौन दिलाता है? मुख्यमंत्री दिलाता है। उसके बाद में दोस्तों देखिए ये मैथ का क्वेश्चन है, तो इस मैथ के क्वेश्चन में जो एग्जैक्ट जो आंसर होगा वो आपका क्या आएगा, हंड्रेड। इसके अंदर क्या आंसर होगा भाई, हंड्रेड होगा। नेक्स्ट आपका क्या आता है, इंग्लिश के। तो देखिए इसमें आपका क्या पूछा है, इसमें पैसिव वॉइस पूछा है, he had not done the work. तो देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपका जो आंसर होगा ना, तो the work यहाँ पे हैड आया है, तो यहाँ पे हैड बीन कौन से में, the work had not been done, तो इसमें सी ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग अपचयन अनुमापन, रेडॉक्स अनुमापन में प्राथमिक मानक के रूप में किया जा सकता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर आएगा वो बी आएगा। नेक्स्ट आपका आता है 80 के निकट अभाज्य संख्या है, तो दोस्तों इसमें क्या है, 79, ठीक है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? तो रमा हंसती है, इसमें नहीं है। नेक्स्ट आपका क्या आता है दोस्तों, इसमें आपको डायरेक्ट स्पीच पूछा गया है, तो इसमें आंसर आता है, तो इसका answer she asked them if they were ready, तो ये इन डायरेक्ट स्पीच, इसका डायरेक्ट स्पीच बनाए हुए, तो ए ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट आता है मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों, तो ये आपका क्या आता है, कुड़की है। नेक्स्ट आता है इट इज टाइम वी, तो देखिए दोस्तों ये जो इट इज टाइम वाला है वो अपने आगे क्या लेगा, second form of the verb लेगा, तो इसमें आपका जो ऑप्शन आएगा क्या आएगा, लेफ्ट आ जाएगा। नेक्स्ट आपका क्या आता है हंड्रेड वन में, इसमें ये जो मैथ का क्वेश्चन दोस्तों, तो एक सौ एक का जो है उसमें आपका आंसर देखिए क्या आता है, इसका सीधा अपन आंसर पे चलते हैं, तो इसमें आपका आंसर क्या हो गया, फोर्टी टू हो गया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट जो है इसमें आपका एक फ्रेजल वो पूछी है, ठीक है ना, कौन सी, हेल्ड बैक, तो इसका मतलब क्या हुआ, कैंसिल्ड होना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द पूछा है इसमें दोस्तों, तो शुद्ध शब्द कौन सा हो गया, अभिज्ञ हो गया। सीता खाना खाकर जयपुर जाएगी, वाक्य में कौन सी क्रिया है दोस्तों, तो वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया है। नेक्स्ट आपका क्या आता है कि यदि किसी पिंड पर कार्य बल शून्य है तो उसका संवेग है, तो दोस्तों इसके अंदर क्या आएगा, नियत आ जाएगा। नेक्स्ट आपका आता है कि वाई वी एस श्वसन के दौरान ग्लूकोज के विघटन को निम्न में से किस रेखा चित्र से सही दर्शाया गया है, तो देखो दोस्तों इसका ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है एटलस पर्वत कहाँ है, एटलस पर्वत आपका अफ्रीका में है। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है, तो देखिए जातिवाचक संज्ञा है वो गंगा, क्योंकि गंगा क्या है, एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, याद रखना। नेक्स्ट आपका क्या आता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन राजस्थान से पहले व्यक्ति थे जिन्होंने मूल संविधान पर हस्ताक्षर किए थे, ये क्वेश्चन दोस्तों मैं आपको करा चुका हूं, तो इसके अंदर क्या आएगा, बलवंत सिंह मेहता। नेक्स्ट आपका आता है रुधिर में उपस्थित प्रतिस्कंदक जो कि प्रोथ्रोम्बिन के संक्रियण को रोकता है, तो दोस्तों इसके अंदर एक सौ दस में आपका आंसर आता है हिपेरिन। नेक्स्ट आपका मैथ का है रेखीय युग्म के कोणों का योग है, तो यहाँ पे आपका आंसर आता है दोस्तों एक सौ अस्सी डिग्री। नेक्स्ट आपका क्या है, ईडियम पूछा है don't beat around the bush, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हो गया, से थिंग्स टू द पॉइंट, सीधी बात कहना, यानी don't beat around the bush, यानी कि घुमा फिरा के कोई चीज को हमें नहीं कहना है कि say things to the point, सीधी बात, नो बकवास है बोलते हैं ना ऐसा। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गोविंद ने राम को जगवाया, वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है, तो इसमें क्या आ गया, प्रेरणार्थक रूप है। नेक्स्ट वन वन फोर यानी कि इसमें मैथ का पूछा है दोस्तों, तो एक सौ चौदह में ये वाला जो आंसर है आपका वो क्या हो जाएगा, सी, यानी कि सात हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट आपका आता है निम्न में से कौन सा संगठन राजस्थान राज्य के कारीगरों को उनके उत्पाद के विपणन की सुविधा प्रदान करता है। तो दोस्तों इसके अंदर आपका आंसर आ जाएगा राजसी को पहला, ठीक है। नेक्स्ट आपका इंग्लिश का है, ग्रामर जो ये मेथड्स के हैं, तो इसमें मेथड्स के आप लगा लीजिए, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की बात कर रहा है फर्स्ट में, ठीक है ना। Use the lower secondary stage, तो इसमें ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपका क्या आता है, एक परीक्षक बोर्ड परीक्षा में निबंधात्मक प्रश्नों की जांच हेतु अंकन योजना का उपयोग करता है। परीक्षक छात्र द्वारा दिए गए उत्तर की विशेषताओं की तुलना अंकर अंकन कुंजी में दिए गए उत्तर की विशेषताओं से करने के बाद अंक प्रदान करता है। परीक्षक द्वारा यह मापन की किस विधि का उपयोग किया गया है? तो यहाँ पे क्या था दोस्तों, प्रतिशत विधि का उपयोग किया गया है, ठीक है दोस्तों। एक इसमें एक और नहीं नहीं सही है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है, आपकी कक्षा के कुछ विद्यार्थियों का गणित के प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण है, ठीक है, आप इसे दूर करने के लिए क्या करेंगे? तो यहाँ पे इसको दूर करने के लिए शिक्षण विधियों में सुधार करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस परीक्षा में सभी प्रश्नों का उत्तर एक समान हो तो उसमें किस गुण का अभाव रहेगा? तो उसमें विभेदकारिता का अभाव रहेगा। नेक्स्ट आता है, विद्यालय पाठ्यक्रम के विषय के शिक्षण अधिगम में खोज उपागम के उपयोग को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसको जाता है दोस्तों? तो यहाँ पे आपका आता है जेरोम ब्रूनर को। वाचन की विश्लेषणात्मक विधि निम्न में से कौन सी विधि असंगत है? तो यहाँ पे आपका आंसर क्या है दोस्तों, देखो ओ ए, सॉरी ध्वनि साम्य विधि, इसमें क्या आ जाएगा, बी आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, सही विकल्प का चयन करना है। तो देखिए दोस्तों इसमें बी आ जाएगा, मानक संबंधित मूल्यांकन में निर्देशन के अंत में परीक्षण का उपयोग किया जाता है, योगात्मक मूल्यांकन, तो इसमें क्या आ जाएगा आपका बी आंसर आ जाएगा। इनमें से कौन सा कागज फ्लेनल बोर्ड के पीछे चिपका रहता है? तो देखिए दोस्तों इसमें रेगमाल कागज है ना, रेगमाल जो मिटाने का कुछ ना कुछ उसमें आता ना। नेक्स्ट है, ड्रेकोली विधि कौन से विद्यार्थियों के लिए प्रयोग में ली जाती है? तो इसमें आपका आता है मानसिक विकार मंद बुद्धि विद्यार्थी, तो इसका आंसर हो गया डी। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन रचनावाद उपागम संदर्भ में सही नहीं है? तो दोस्तों इसमें आपका जो आंसर आता है वो डी आएगा। रचनावाद में ज्ञानार्जन की प्रक्रिया के स्थान पर उसे प्राप्त परिणामों को सीधे ही विद्यार्थियों के मस्तिष्क भरने का प्रयास किया जाता है। नेक्स्ट है, which one of the following is not the characteristic of the criterion test. दोस्तों इसमें क्या है, प्रैक्टिसेबिलिटी, ये नहीं है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे नेक्स्ट है which one is applicable of the communicative language teaching C L T, तो इसमें आपका क्या आ गया, it develops the creative skills in students, तो इसमें बी आ गया आंसर। चित्रों को आवश्यकता अनुसार बोर्ड पर चिपकाकर कक्षा कक्ष में प्रदर्शित किया जाता है, इस बोर्ड को कहते हैं। तो देखिए दोस्तों इस बोर्ड को हम क्या कहेंगे, फ्लालेन बोर्ड कहेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर आता है आपका 29, स्पीच मस्ट प्रीसीड, तो देखिए इसके अंदर आपके 29 में आ गया रीडिंग एंड राइटिंग। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित वर्गात्मक एवं युगपत समीकरणों को हल करने में उपयुक्त शिक्षण सहायक सामग्री है। तो दोस्तों इसमें ग्राफ है ना वो है। नेक्स्ट आता है व्हाट, इसमें विद्यार्थियों के अधिगम को के कमजोर क्षेत्रों की पहचान करने के लिए किस प्रकार का परीक्षण सहायक है। तो यहाँ पे आपका आंसर आया दोस्तों निदानात्मक, ठीक है ना, निदानात्मक है, इसको बोलेंगे डायग्नोसिस करना। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या आता है कि इनमें से कौन सा प्रकरण परिचर्चा विधि परिचर्या विधि द्वारा पढ़ाने हेतु उपयुक्त नहीं है। तो दोस्तों इसमें आपका आंसर क्या आया, सौर मंडल। नेक्स्ट आपका आता है निम्नलिखित में से कौन सी सर्वे सहायक सामग्री नहीं है। तो सर्वे सहायक सामग्री कौन सी नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे आता है आपका बी आंसर एपिडायस्कोप, ये नहीं है, बाकी ये क्या है सुनने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट 134, इनमें से कौन सी सामाजिक परिस्थिति मानव जीवन को प्रभावित करती है। तो यहाँ पे आपके मानव जीवन को क्या करेगी, धार्मिक स्थान। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आपका आता है यद्यपि विज्ञान शिक्षक किसी भी प्रकरण को सीधा नहीं समझाता, फिर भी परीक्षा उपागम में शिक्षक को एक मुख्य भूमिका निभानी होती है। परीक्षा उपागम में विज्ञान शिक्षक में क्या भूमिका निभानी होती है? तो दोस्तों इसमें आ गया आपके आंसर अनुदेशक व सहजकर्ता। नेक्स्ट आपका आता है रिधिमा ध्यान की कमी से पीड़ित है, ओके, और वह शिशु जैसे व्यवहार को प्रत्यावर्तित करती है, यह समायोजन तंत्र है। तो दोस्तों इसमें प्रतिगमन है, याद रखना। नेक्स्ट आपका व्यक्ति वह विशेषता है जिसके आधार पर विशेष परिस्थितियों में व्यक्ति के व्यवहार का अनुमान लगाया जाता है। किसने व्याख्यायित किया था? तो इसमें दोस्तों आपका केटल ने किया था। नेक्स्ट दोस्तों आईईपी की फुल फॉर्म पूछी है इसमें, तो देखिए आपका इसमें क्या आता है, individualised education programme IEP. Okay, next है आपका बच्चों में व्यक्तिगत भिन्नता के कारण है, तो व्यक्तिगत भिन्नता के कारण है वंशानुक्रम व वातावरण दोनों। नेक्स्ट 140 में निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण भाटिया बैटरी प्रदर्शन परीक्षण का भाग नहीं है? तो दोस्तों इसमें आपका क्या आंसर आता है, वस्तु समनुक्रम, समनुक्रम परीक्षण, ये वाला इसमें भाग नहीं है। नेक्स्ट है, जन्म के समय एक नवजात का सिर अपने शरीर की कुल लंबाई के कितने प्रतिशत रहता है? तो दोस्तों इसमें 25% रहता है। नेक्स्ट 142, निम्न में से कौन सा जोड़ा है वो गलत है? दोस्तों इसमें कौन सा आ गया आपका? थोर्नडाइक है ना, इसने तो बिल्ली पे किया था, कोहलर ने चिंपांजी पे, स्किनर ने चूहे पे, पावलोव ने कबूतर पे नहीं किया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आपका आता है, किसके अनुसार अधिगम के अंतर्गत वातावरणीय आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए व्यवहार में आए समस्त परिमार्जन समाहित रहते हैं? तो गार्डन मर्फी। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों, एक शिक्षक ने देखा कि रानी को सही वर्तनी लिखने में परेशानी है, बड़े व छोटे अक्षरों का भेद नहीं कर पाती, वह अक्षर बनाने में परेशानी आती है, उसे कौन सी विकलांगता है? तो दोस्तों इसमें आपका जो आंसर आएगा ना वो डिसग्राफिया। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है 145, निम्न में से कौन सा वाक्य शैक्षणिक मनोविज्ञान की प्रवृत्ति के लिए सही नहीं है? तो देखिए 145 में आपका आंसर है ए, यह सकारात्मक विज्ञान की एक जगह है, एक नियामक विज्ञान है। नेक्स्ट है दोस्तों 146, एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस इज इक्वल की का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन दोस्तों मेरा करवाया हुआ है, इसमें क्या है, सबस्क्रिप्ट के लिए। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है लूमी, यानी कि L U M I computer का एक उदाहरण है। तो यहाँ पे आपका क्या आ गया, सुपर कंप्यूटर का उदाहरण है दोस्तों। किसका उदाहरण है इसमें, सुपर कंप्यूटर। नेक्स्ट है रेडियो तरंगे संचार के उदाहरण हैं। तो रेडियो तरंगे हैं वो यहाँ पे बेतार संचार के उदाहरण हैं। और यहाँ पे 149 में पुस्तकालय को डिजिटल रूप में रखता रखना क्या है, यहाँ पे आपका आंसर आता है डिजिटल पुस्तकालय। और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, जब आप एक्सेल फाइल को वर्ड डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करते हैं तो डेटा होते हैं, तो डेटा इसमें क्या होंगे, लिंक्ड होंगे दोस्तों। अब आपको बताना है कि आपके कितने सही हैं, फिर आपकी कट ऑफ के बारे में बताएंगे। Thanks for watching.